चंडिगेड लोकसभा सीड दे उत्ते कांग्रेस दे पमन बांसल बीजेपी दे किरन खेर ते आम आदी पाटी दे हर्मोन तवन दे विच मुकाबला है ते उन्नी तरीक नू एथे बोटना पहनी है ऐसी इस्टेम पोंचे हैं सेक्टर 15 दे पार्क विच एथे बोद लोकी बै बात करके जढन दी कोशिच कर देया है कि जढ़ा उन्नी तरीक नू बोटना पहनी है उंकी सोच करी अपने बोटनी पान गे उन्ना दै मुद्दिखी ने की ओओ लोकल जड़े मुद्दे उन्ना लितियां तियान रह रह नचोर एना इस न्यान टियां रह एसी ऐिगानि इ कि सोच के तुझी वोट पान गाओ में? मोधी तो जो है जुटा है उसको भीमारी लगी है उसके यांस की भीमारी लगी है आपने मतलब कमरे चो उठके बार गेट ते आए आके असी आनु सारी अपनी डिमांड दसी के इंटर डिपार्टमेंटल पॉल्सी तुसी अडॉप्ट किती है साथे ते पर इनाने सानु ए क्या इवन ओथे साड़े पारे की गाल करनी सी इवन इनाने ए क्या कि एते तुसी मल पास कराया जगा लाट होगी इस बंदे ने क्या पास कराया मैं गहां कि यूटी इंपलाई यूनियन दा चेर्मेन होन दे बावजूद मैं गहना कि सानु अजी चाली-चाली सालों के कम कर दे यूटी दे विच सादे बस्ते मलगे हाउसिंग बोड़ जगा इनी ए बाकी मल अगर कोलोनिया बसान मसे जगा है जाद की किरन खेर ने कुछ नहीं किता हुदे बिच सगो साध्या जड़ा रेट सी दास अजार दास लख तो असी लख रव्या कारता अठ मैं करते मैं कि जड़ी स्कीम आज दी डेट हाउसिंग बोड़ ने जानू देन देन दे कोशिश क कर रही है मेरा देख्यार है शायद कोई भी इंपलाई सटा बंदा लेंड नो त्यार ही नहीं है यह थे कुछ होर बिजुर्ग भी बैठेया उनना भी गलबात कर देयां ते देख देयां उनना दाकी कहना है कि जड़ा उननी तरीग नूमादान होना है वह अपने बोड़ अपने हैं पाण गे केडे मोदेयन दुदें के जड़ है झीक के ब बॉट पांगे तव केड़े मुद्यां देखके बॉट पाऊंगे और हम चाहते हैं कि जो पार्टी सारे देश के सारे वर्ग को चाहे वो हिंदू, सिख, मुसल्मान, इसाई, भाई, कोई भी हो सब को साथ लेकर चले हम उस पार्टी को बोड़ देंगे मेरे ख्याल में वो ऐसी पार्टी हमारे भारत देश में एक ही नजर मेरे को तो आती है, जो सारे वर्गों को साथ लेकर चल रही है और अगे चलेगी जिसने देश को इस गलामी की जिंजिरों से नकाल कर यह जादी का सुपना दखाया है तो मेरे जिश्चा में तो यही मैं सोचता हूँ, मैं अपने भाईयों से भी यही कहता हूँ कि भाई ऐसी पार्टी को बोड़ डालो, जो देश को सारें को लेकर कठे करके अगे बड़े और देश को एक मुठ बना कर, एक जुट बना कर रखे ना के भरगों में बांटे, ना के धर्मों में बांटे, वो देश को कभी भी भला नहीं कर सकते तो मेरे ध्यान में जो चंडीगड के बोड़े हैं, मैं तो उनसे यही कहता हूँ और मैं यही अपना आप अपने परवार की बोटें सारी कांगर्स के कैंड़ेट शीरी पावन को और बांसल को डालूँगा क्योंकि उन्होंने हमारे चंडीगड को जो सिकर पर पचाया है, वो आज तक किसी भी पार्टी के किसी भी कैंड़ेट ने नहीं पचाया हम अमीद है कि बांसल साब जीतेंगे और जीदकार इस देश को और इस कंट्री को और इस शहर को जो सुपने इन्होंने अपने रेल्वे मिनिस्टर होते जीचे थे वो सुपने को बड़ी जल्दी पूरा करेंगे और चंडीगड को एक नंबर पर लाएंगे जो अभी पच जबकि वो देश को दूसरी जो कंट्रीयां विशव की वो जो कंट्रीयां है वो साथ साल में पचास साल में मतलकि काफी आगे निकल गी हम उस स्पीड से आगे नहीं बढ़ पाए और इसके लिए कांग्रेस जुमेबार है कर देखे जुआब नदरू से लेकर मैं इसमेशता हूं कोई को हम आरी अजादी में पचास साल में हुआ है कहां थे सक पास। पपूलेशन को पिछड़ काम है हमारे पास सोर्चे थे नहीं हमने सोर्चे ड्वालप करें सारे के सारे हमारी सरकारों ने जितनी सरकारे भी रही है पीछे बहुत पछे काम की है बहुत ज़़ा काम की हैं हम तो पिछड़ें सिर्फ मैं समया नहीं पापूलेशन पहले सबसे पहले जो मेंस मस्या हाए पापूलेशन पर इस पर इसको गल्थ का तरीके से ले लिया इनके नस्बंदी थी निद्रागाद जीनियर मेरे खाल में बहुत बड़ी अप्राइम में से थे वर्ल्ड के और हमारे कॉंग्रिस के रहे हैं इंडिया के जिनों देश को कहां से कहां पंचाया हमें एमर्जंसी लगानी पड़ी उसके गल्द पढ़ना भी निकले लेकिन उस जुमले बाजिय में मिली जितना ब्लैक मुनी में क्या मिला हमें नोट मंकिन क्या मिला हमें इस जीएस्ती बहुत बड़ी आइट मैं लगाई अच्छी है कॉंग्रिस ने भी कहा था हम लगाएंगे इनों दो हुआ लेकिन इसिका सरली करनोणा चाहिए देश के लिए कर दिए कहां से पैदे करेंगा हर वर्ग दुखी है तो यह सुद्रने वाले नहीं है आपको नहीं लगता भी जो बेरोज कारी है वो कम हुई है अब देश में मतल की युवा वर्ग है वो हलांकि सरकारी नोक्रियों में तो नहीं जा पाया पर वह अपना काम तो कर रहा है के प्राइवेट कंपणियों में तो क्वाम कर रहा है मैं फर्स्टाम बोटर हूँ जी और मैं आपको एक बात बड़े सॉलिड प्रूफ के साथ बताना चाहूँगा कि मैं कॉर्परेड में भी जॉब करता हूँ और खुद का बिजनस भी है तो इसको मद्दे नजर रखते हुए एक बात बोलना जाओँगा कि जब तक आपके ऑफिस में आपका बॉस नहीं बैढता है तब तक आपके ऑफिस क का ड्वल्पमेंट और उसकी ग्रोथ नहीं होती है तो मेरे को स्टेट मैं नैशनल लेवल पर तो नहीं बोल पाऊंगा वी इस उमर में बट अपने चंडिगर के लिए बोलना चाहूँगा कि जो हमने बहार से लाके बंदे बिठाए हैं वो हमने अपने पैर पे कुलारा मा पिछली बार आपका कहना भी लोकल केंडिडेट होना चाहिए हमारे पास और उसी को आगे हमको लेकर जाना चाहिए अगर हम अपनी ग्रोथ चाहते हैं परस्का अपनी ग्रोथ होगी तो हम आगे नैशनल लेवल पर जा पाएंगे अपने तरह एक नूँ बोटा पहनी है तो उसी बोट पाँ जाना तो की सोच के बोट पाओँगे देखो जी बोट हर एक इंसनन कुछ ना को सोच की डालता है तो अपने देश के लिए अपने परिवार के लिए ताकि तरक्की हो तो हम लोगों ने पिछली बार भी मोदी जी को वोट दिया था, क्योंकि उनका एक लहर थी उस टाइम तो हम लोगों ने सोचा था कि मोदी जैसी जैसे बाते कर रहे हैं, उस हिसाब से देश में बदलाव लाने वाले इस रिवे की ही हैं क्योंकि जिस तरह से उन्हों ने का रश्फन के लिए बोला, शिक्षा के लिए बोला, रोजगर के लिए बोला और н अपना राममंदिर के मुद्वों की बात चल रही थी. इस तक हम लोगों को लग रहा है कि ये हमारे देश को सुधर जकते हैं. हमारे पास एक चांस था जिस हिसाब से अगर सेंटर में भी सरकार बीजेपी की बने थी तो उन लोगों को चाहिए था कि उनके बास बहुत अच्छा मोका था अगर कहते हैं कि 60-70 साल कांगरेस ने राज किया है तो आपके बास राज करने का मोका आया था लेकिन आप लोगों हुआ करेंगे ने हाम Ten La Kakye कर शुझा हमारा को तो आभ आगर जाए तो हम यह चाहते हैं कि आने वाले टाइम में बादे करते रहे हम यह करेंगे हमारा असंट एशा काम चलेगा आइसा कुछ भी तैंइक कुछ आज आजब नियुगा अगर देखा जाएगा तो हम यह चाहत हम यह निकातें मोधी जी की यह अब मोधी जी को देखे वोर्ट दो आप उसको देखो आपका कैंडिडेट आप उसको देखो यू कितना एज प्रीडेट में आपके साथ है अप उसको देखे वोड़ कीजिए तो जो इन्होंने हमारे व्यों को नोगरी के लिए प्राइविट नोगरी मिलेगी हर एक घर के अंतर जो बेरोजगार हो जाएगा सर बताओ कहां पर कोन हो और कोई नहीं हुआ है सब इतनी भूक बढ़ा दिया है इतना भूक मरी होगी है कि बौत बुरा हाल है प्राइविट नोगरी में क्या मिलता है दस जार पर कॉंट्रेक्ट कर दिया सारा एक ता रास्टर हित्त दापनता आएगा जड़ा बेन ऐसे लिए चल रहा है उदे और कीपिंग इन व्यू अपा उस सावना वोट बढ़ी है बाकी जड़े मुदी साव कर रहे है जिस सावनार उदे बेजने होते है तुसी की लाग रहा है जो एक कहन देने ना वोट लेंड तो पहला हूं वो कर दे रहे बाच मैं ही कहना है क्योंके इस अड़ा आज दा नहीं हून मेरी उमल अठाट साल है मैं पतने किनिया वोटा पाचका हूं किने साल ते मिन्न कोई भी बंदा है ना चो फेर नहीं लगा असलिए चंके गलते हैं कि इनना चुरां चूर स्पोर्ट करो अगल बनगी पी स्पोर्ट करे खा ते इस दमदा थो नहीं नोट ता दबाऊंगे ना बिलकुल नहीं आज वोट नहीं पाँगे अच्छा बोड़ी नहीं पाने नहीं पाने नहीं क्यों प्याए कि कामीना दोनों में सोच के नहीं है सपख़कर करने तांग करें पैसा कर्च करती है है और वास्ते अज्जेतक सब्सक्राइब करें नीये अचर्डे एक वास्ते कुछ नी सोच्छा आतमी असी जिस पामरजी फसल असी फसल वेच्चर नहीं जाने असी मंधीज फसल सोटन जाने हैं। तो सरकार है जैदी साल हुआ फसला दे पादे वी क्योंकि साड़ा जिमीदार है और सारा देश जिमीदार दे सिर्ति है जैन निवां मजूर है तो आप उपर क्या करेगा सारा कोष्व दुख्णे का जूरा है कि वेक्खो जी कोई दुख्णे नहीं होएगे कोई दुगने नहीं हो एगे मंधियां जि निया जिकानका रोली ते एस वास्ते असी जिमिदार तब का जो भी कसान नहीं तब का अशी किसे नू लाइक निए कर दे किसे नू पषल है दें को कि आपका कि यूँए तर दोनों पार्टी या कोई निया किया है लेकर कांगर्स ने आई तो पैंटी चाली सार राज की ता जो को चो और ना करना सी कर लिया जो खाना सी कहा लिया है होन एसे वकद जो करना मेरे ख्यालाब ओर राजीव जी ने कि राजीव जी ने के हर गरी परवार नू छेजार भी ने घजाए जाओ पाकि जाओ तर पांगा दोना नोग जोड़ होंगी त्यों बनिया हुई है। मैं दिनेश कोई कैमरावेन जादव देनाल दैनिक सुएरा टेवी ली चंडिकड़तों।